राजधानी bhopal में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कैबिनेट बैठक ली। इस दौरान 6 बड़े फैसले लिए गए। नई योजना, नए पद और अनुकंपा नियुक्ति समेत इन प्रस्तावों को मंजूरी दी गई। चुनावी साल में शिवराज सरकार द्वारा अनुकंपा नियुक्तियों को लेकर बड़ा निर्णय किया है। कैबिनेट बैठक में दिवंगत कर्मचारियों की बेटी को भी अनुकंपा को लेकर हरी झंडी दी गई है। कैबिनेट की बैठक के बाद चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बताया कि अब तक madhyapradesh में कर्मचारियों की मृत्यु होने पर अनुकंपा नियुक्ति में केवल बेटों को ही अनुकंपा की पात्रता थी। विवाहित बेटी को इसमें पात्रता नहीं थी। अब बेटों के साथ बेटी को भी होगी।
माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी की अध्यक्षता में madhyapradesh की मंत्रिपरिषद की बैठक संपन्न हुई और आज का दिन फिर madhyapradesh और देश के इतिहास में दर्ज होने के निर्णय लेने वाला दिन स्थापित हुआ है। माननीय मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने आज निर्णय लिया है कि अभी तक madhyapradesh में अनुकंपा नियुक्ति की जो नीति थी उसमें केवल जो शासकीय कर्मचारी या अधिकारी जिनकी मृत्यु हो जाती थी उनके केवल पुत्र को ही अनुकंपा नियुक्ति देने की पात्रता या लेने की पात्रता थी। यदि कोई वैवाहिक बेटी है तो उसको ये पात्रता नहीं होती थी। आज माननीय मुख्यमंत्री जी ने निर्णय लिया है कि अब अनुकंपा नियुक्ति की पात्रता बेटों के साथ मृतक अधिकारी कर्मचारी की बेटी को भी होगी। ये एक बहुत ही दूरगामी परिणाम देने वाला निर्णय है और महिला सशक्तिकरण की हमारी सरकार की जो नीति है उसको स्थापित करने वाला निर्णय है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने आज आदेश दिया है कि अब मृतक अधिकारी कर्मचारियों की बेटियों को भी अनुकंपा नियुक्ति देने की पात्रता सुनिश्चित की जाएगी।